hello दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं technical dev आपके लिए न्यू वीडियो लेके आया हूँ। मैं आज आप लोगों को बताऊंगा ये जो फ्रिज है आप देख रहे हैं, इसका जो गेट है वो निकल चुका है जंग के कारण। और जंग के कारण इसलिए क्योंकि जो फ्रिज के अंदर जो पानी होता है वो पानी बहता रहता है और जो ये हमारे नीचे का लॉक वगैरह होते हैं वो गल जाते हैं, जिसके कारण ये गेट बाहर आ जाता है और देखने में बहुत बुरा सा लगता है। आपका फ्रिज बिल्कुल नए टाइप का होता है, फिर भी ये ऐसी प्रॉब्लम आ जाता है आप लोग की कमी के कारण। जो आप लोग पानी इसमें से बहता है वो नीचे जाता है और ये गलना शुरू हो जाता है। सो गाइस, वीडियो पे बने रहे, मैं इसको repair करने का तरीका आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको ये जो ऊपर वाले जो लॉक होते हैं इनको 10 नंबर के गोटी से खोलना है। अगर आप 10 नंबर की गोटी से नहीं खोलेंगे तो अगर चाबी वगैरह प्लास वगैरह से खोलेंगे तो इसका जो ऊपर वाले जो मुंह होता है वो ख़राब हो जाएगा। सो आपको गोटी से खोलना है, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। पहला नंबर तो ये होता है कि अगर आप इस गेट में एक तरीका और है कब्जे लगाने का। जैसे आप देख रहे हैं कि दरवाजे वगैरह में कब्जा लगाते हैं, आप इसके दो कब्जे लगा सकते हैं और इससे आप काम कर सकते हैं। लेकिन वो एक होता है टेम्परेरी। मैं आपको एक ऐसा चीज़ बताने जा रहा हूँ जिससे आप पूरी तरीके से सेटिस्फाइज हो जाओगे कि हाँ ये कैसे काम हुआ। और आप देख रहे हैं कि ये जो हमारा कब्जा है ये इस प्रकार से ये निकल चुका है। और ये देख रहे हैं ये जो गेट है पूरी तरीके से गला हुआ है और हमें रिपेयरिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, लेकिन हम इसे repair करेंगे और बहुत ही सिंपल जुगाड़ है।
आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे channel पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे channel को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करें और बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है।
और आप देख रहे हैं कि ये जो इतना एरिया है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गया है। अब इसके अंदर कुछ हम लगाएंगे क्या, ये तो आपको वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा इसमें हमें क्या करना है। सो गाइस, वीडियो पे आप देख रहे हैं कि ये जो हमारा ये रॉड है, ये एक बड़ा सा रॉड अंदर हमने डाल दिया है, जैसे चूड़ी टाइप का रॉड बना दिया है। और ये हमारा आप देख रहे हैं ये हमारा एम सील है। एम सील हमने इसके अंदर लगा दिया है। मात्र एक गेट repair करने में आपका खर्चा मात्र 20 से 25 रुपए आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आप देख रहे हैं इसके अंदर फॉर्म लगा हुआ है, वीडियो हम थोड़ा बना नहीं पाए लेकिन मैं पूरी तरीके से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। आपको क्या करना है, इसके अंदर एक जैसे चूड़ी चूड़ीदार एक लंबा सा एक इंच का आपको रॉड लेना है और उसके बाद आप देख रहे हैं कि चारों तरफ से एम सील को भर देना है। एम सील कुछ ही देर में, मतलब कि दो या तीन घंटे में ये पूरी तरह से पत्थर का रूप ले लेगा। और आप देख रहे हैं कि ये यहाँ पे चूड़ी बन गया है। और आप देख रहे हैं कि ये यहाँ पे इस प्रकार से चूड़ी बन गया। और ये जैसे ही हम इसमें नीचे वाला सिस्टम फंसाएंगे तो ये इसमें फंस जाएगा और ये प्रॉपर वर्क करना शुरू कर देगा। और आप देख रहे हैं इसको हमने सुखाने के लिए कूलर पे लगा रखा है। ये वेल्डिंग की दुकान है और यहाँ पे ये repair होता है। और मैंने आपको बता दिया है आप इसे घर पर भी repair कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है। और अगर आपको ना समझ में आए तो मेरा वीडियो में लिंक है तो मैं आपको बता दूंगा। और आप देख रहे हैं कि ये जो फ्रिज का हमारा ये कब्जा लगा हुआ था नीचे, सॉरी जो हमारा ये लॉक लगे हुए थे, इसके अंदर ये जा चुका है। और इसी प्रकार से ये नीचे मतलब कि इसी पे प्रेस हो जाता है।
और गेट हमने उठा के इस पर रख दिया है। नीचे का तो हमारा ये वर्क कम, पूरा कंप्लीट हो गया है और ऊपर वाला हमारा जो पेच हमने जो खोले थे गोटी से उसको लगा देंगे। और आप देख रहे हैं ये पूरी तरह से वर्क कर रहा है। ये बहुत ही सिंपल होता है। बहुत से लोग सोचते हैं यार हमारा फ्रिज तो गेट ख़राब हो गया, गल गया है, तो वो सोचते हैं कि मैं सेल आउट कर दूं या फिर इसे कबाड़ी को दे दूं। तो ऐसा आप ना करें, इसे आप घर पर ही repair कर सकते हैं। मात्र तीस से चालीस रुपये के अंदर repair हो जाएगा। बहुत ही ईजी है, बस आपको इसके अंदर एक हॉल बनाना है। सो गाइस, अगर आपको मेरी ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगर आपको नहीं लगता है कि मैंने कुछ आपके लिए मेहनत नहीं किया है तो सो गाइस आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। सो गाइस, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।